So hey guys, welcome back to another video of the channel. और आज ही हमारा Metals and Non Metals जो हमारा केमिस्ट्री का थर्ड चैप्टर है उसका एटीन्थ पार्ट है। हाँ, ये सीरीज़ इस चैप्टर की थोड़ी लंबी है क्योंकि बहुत बड़ा चैप्टर है और बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर भी है कंसिडरिंग योर बोर्ड एग्जाम्स जो आपके नेक्स्ट ईयर 2023 के स्टार्टिंग में या जिस भी आप सेशन में वीडियो देख रहे हैं उसमें होने वाले हैं। ठीक है, तो क्या हमें इस चैप्टर के बारे में पढ़ना है, अब सॉरी इस टॉपिक के बारे में आज पढ़ना है, that is the properties of ionic compounds. कल हमारा कोवेलेंट कंपाउंड्स वाला पोर्शन खत्म हो गया था और आज हमें स्टार्ट करना है आयनिक कंपाउंड की प्रॉपर्टीज से विद देयर एक्सप्लेनेशंस। तो अब वही स्टार्ट कर लेते हैं। आज हमारा पहले बस यही टॉपिक रहने वाला है। ठीक है, प्रॉपर्टीज़ ऑफ आयनिक कंपाउंड्स। पहली जो इसकी प्रॉपर्टी है, ये कैरेक्टरिस्टिक है, वो है ionic compounds are usually crystalline solids. Crystalline solids usually, ठीक है, यूजुअली मतलब नॉट ऑलवेज। तो they are crystalline solids. Example के लिए NaCl। अब आयनिक कंपाउंड्स इसलिए सॉलिड्स हैं because their oppositely charge ions attract one another strongly and form a regular crystal structure. ये तो बुकिश लैंग्वेज थी। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि जो आपके आयनिक कंपाउंड्स होते हैं उनमें जो अपोजिटली चार्ज आयंस होते हैं वो एक दूसरे को टाइटली मतलब बहुत स्ट्रांगली अट्रैक्ट करते हैं और एक रेगुलर क्रिस्टल का स्ट्रक्चर उसमें मिल जाता है उसे, और इसलिए दे आर क्रिस्टलाइन सॉलिड्स। ठीक है, ionic compounds have high melting and boiling points. अब एग्जाम्पल के लिए कि हमने NaCl लिया, NaCl का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है दैट इज़ 800 डिग्री सेल्सियस, उस पर वो मेल्ट हो जाता है और बॉयल होना शुरू होता है एट ए टेम्परेचर ऑफ हंड्रेड एंड फोर्टीन, वो fourteen hundred thirteen degree Celsius, one four one three degree Celsius. तो अब यही हमें पता चल गया कि इतने ज़्यादा हाई टेम्परेचर हैं, इसका हमें क्या डिनोट कर पा रहे हैं, आयनिक कंपाउंड्स की क्या प्रॉपर्टी डिनोट कर पा रहे हैं। तो क्योंकि इनके high melting and boiling point है, इससे हमें ये पता चल रहा है कि उनमें बहुत स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन होगा, या फिर हम इसे वाइस वर्सा भी बोल सकते हैं कि क्योंकि उनमें एक स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है, ठीक है, तो इस वजह से जो अपोजिटली चार्ज आयंस के बीच की स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है उसे ब्रेक करने के लिए बहुत हीट की ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, अब क्योंकि उसमें large amount of heat required है तो इसका मतलब लार्ज जब इसमें हीट लगेगी, लार्ज टेम्परेचर होगा, लार्ज एनर्जी होगी, तो उससे टेम्परेचर बढ़ जाएगा और उसकी वजह से वो जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो ब्रेक करनी is come temperature पे मुश्किल होगी, तो इसलिए ज़्यादा टेम्परेचर चाहिए, इसलिए उनका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट हाई होता है। Third is ionic compounds are usually soluble in water but insoluble in organic solvents. Organic solvents कौन कौन से होते हैं वो भी बताएंगे। ठीक है, तो वाटर में तो ये सॉल्यूबल है पर ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में ये इनसॉल्यूबल है। अब ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स, ये जो हमारा नाम है ये क्या होता है, तो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट के कुछ एग्जाम्पल बताता हूँ मैं, जैसे कि एसीटोन, अल्कोहल, बेंजीन, ठीक है, कार्बन टेट्राक्लोराइड, ऐसे कुछ एग्जाम्पल्स होते हैं ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स के। इनमें ये आयनिक कंपाउंड्स इनसॉल्यूबल होते हैं वाइल वाटर में सॉल्यूबल होते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए वही अभी जो हमारा चल रहा है NaCl, एक उसी कंपाउंड को हमने पकड़ लिया और उसके बारे में ही हम उसकी प्रॉपर्टीज़ से डिस्कस कर रहे हैं, आयनिक कंपाउंड्स की प्रॉपर्टीज़ को। ठीक है, NaCl जो होता है it is soluble in water but insoluble in ether. इसका मतलब क्या हुआ कि ईथर है वो हमारा ऑर्गेनिक सॉल्वेंट है, इसलिए NaCl is insoluble in it but water में सॉल्यूबल है। ठीक है, तो ionic compounds are soluble in water but insoluble in organic solvent such as ether, kerosene, benzene या आपका acetone, alcohol, carbon tetrachloride etcetera. ठीक है, नेक्स्ट जो इसकी प्रॉपर्टी आती है property number 4, that is ionic compounds can conduct electricity. Condition applied when dissolved in water या फिर when melted.
या फिर इसका मतलब वो तभी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है या तो जब वो लिक्विड स्टेट में होता है या फिर मॉल्टन, मॉल्टन यानी जब मेल्टेड, ठीक है। तो जब वो मेल्ट किया जा चुका हो या फिर वाटर में डिजोल्व किया हो तब आयनिक कंपाउंड्स इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं, ठीक है। आयनिक कंपाउंड्स इलेक्ट्रिसिटी क्यों कंडक्ट करते हैं? बिकॉज ऑफ आयंस, उनमें फ्री आयंस प्रेजेंट होते हैं which are the main reason या मेन कॉज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, क्योंकि चार्ज पार्टिकल्स होते हैं हमारे आयंस, और जब चार्ज कैरी, चार्ज कैरी होगा तो करंट जनरेट होता है और उससे इलेक्ट्रिसिटी आपकी बनती है, प्रोड्यूस होती है, ठीक है। तो अब जब हम डिज़ोल्व करते हैं किसी भी आयनिक कंपाउंड, जैसे कोई भी आपने आयनिक सॉलिड ले लिया ए, उसमें आप, उसे आप वाटर में डिज़ोल्व करो या फिर उसे आप मॉल्टन स्टेट में ले आओ, ठीक है, तो जब उसका जो क्रिस्टल स्ट्रक्चर होता है, जो उसका ओरिजिनल स्ट्रक्चर है, वो ब्रेक हो जाता है, और जब वो ब्रेक हो जाएगा तो उसकी वजह से जो आयंस होते हैं उन्हें जगह मिल जाती है इजीली मूव करने की और इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करने की। जब इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेंगे तो उसका हम कंक्लूड कर सकते हैं कि अब इसका आयंस फ्रीली मूव हो गए हैं क्योंकि it is इधर इन लिक्विड स्टेट और इन मॉल्टन स्टेट। अब आपको पता चल गया होगा कि क्यों इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होती है और कैसे इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होती है। अब नेक्स्ट चीज़ जो आती है दैट इज, तो अब जो नेक्स्ट टॉपिक आता है हमारा that is the property of properties of covalent compounds, ठीक है। तो प्रॉपर्टीज ऑफ कोवेलेंट कंपाउंड्स, अभी हमारा ये थोड़ा कोवेलेंट कंपाउंड्स का टॉपिक बचा है, अभी हमने कोवेलेंट कंपाउंड्स डिस्कस कर लिए थे, अब उसकी प्रॉपर्टीज थोड़ा डिस्कशन हमें करनी है, ठीक है। तो प्रॉपर्टीज ऑफ कोवेलेंट कंपाउंड्स में क्या-क्या आता है, तो प्रॉपर्टीज ऑफ कोवेलेंट कंपाउंड जो हम पढ़ेंगे दैट विल बी, आप कह सकते हैं majorly opposite to that of what जो हमने अभी पढ़ा है किसमें, आयनिक कंपाउंड की प्रॉपर्टीज से, उससे आप कह सकते हैं कॉन्ट्राडिक्टरी है, ठीक है। तो कहाँ से स्टार्ट करते हैं? फर्स्ट चीज़, covalent compounds are usually liquids और गैसेस। आयनिक में क्या पढ़ा था हमने? पढ़ा था दे आर क्रिस्टलाइन सॉलिड्स, ठीक है, दे आर यूजुअली लिक्विड्स और गैसेस। हाँ, सम आर सॉलिड्स, जैसे जो आपके ये बेंजीन है या कार्बन टेट्राक्लोराइड है, ब्रोमीन है, दे आर लिक्विड्स। और जो आपके सॉलिड्स हैं उसमें आ सकता है शुगर, ग्लूकोज, ये सब, ठीक है। तो इसकी प्रॉपर्टी है first. Second is they usually have Low M P and B P, low melting point and boiling point. क्योंकि इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल मॉलिक्यूल से बने होते हैं तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो इसका होता है, force of attraction that is fairly low, ठीक है, कम होती है उसकी, वीक होती है, तो उन्हें तोड़ना बहुत आसान है, ज़्यादा हीट रिक्वायर्ड नहीं है, not much heat is required. So that is a reason कि they usually have low melting and boiling points. Third number पे हमारा क्या आता है, covalent compounds are usually insoluble in water. अभी हमने को आयनिक पढ़ा, they are usually soluble in water, ठीक है, हाँ, पर they are soluble in organic solvents जो कि आयनिक कंपाउंड्स नहीं थे। तो आपको पता चल गया होगा कि बिल्कुल अपोजिट है ये कोवेलेंट और आयनिक की प्रॉपर्टीज़। फोर्थ प्रॉपर्टी जो इसकी आती है, fourth and last property, covalent compounds don't conduct electricity, ठीक है, क्योंकि इनमें जो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करने के लिए हमें फ्री आयंस चाहिए, दे आर नॉट प्रेजेंट। जो हमारे आयनिक कंपाउंड्स होते हैं उनमें जो फ्री आयंस होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं। अब क्योंकि इसमें फ्री आयंस नहीं है जो कि घूम सकें, चार्ज जनरेट कर सके, करंट प्रोड्यूस कर सके, जिससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो, कंडक्ट हो, वो ही नहीं है इसमें, तो इसलिए इलेक्ट्रिसिटी इसमें जनरेट नहीं हो पाती। तो इससे पता चल गया होगा आपको कि covalent compounds and ionic compounds की प्रॉपर्टीज़ भी बहुत ज़्यादा काफ़ी हद तक डिफरेंट होती हैं, ठीक है। अब ऐसी अगर आपको डिस्टिंग्विश करना हो आयनिक और कोवेलेंट में, तो आप इनकी प्रॉपर्टीज़ ही कर सकते हैं। One conducts electricity while the other doesn't. एक सॉल्यूबल है वाटर में, दूसरा नहीं है। एक ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में इनसॉल्यूबल है, दूसरा है। और पहली चीज़ जो आयनिक है, they have high melting and boiling points, और कोवेलेंट में they have low melting and boiling points. और जो आयनिक है दे आर यूजुअली लिक्विड्स और गैसेस, सम आर वो यूजुअली क्रिस्टलाइन सॉलिड्स, और कोवेलेंट में दे आर यूजुअली लिक्विड्स और गैसेस। तो अब आपको इनमें डिफरेंस पता चल गया होगा। सो फिलहाल आज के लिए बस इस वीडियो में इतना ही। अब आपको प्रॉपर्टीज़ अच्छे से पता चल गई होंगी। Thanks for watching this video. कोई भी आपका सजेशन हो please comment down below, subscribe the channel and stay tuned for later updates. Thank you.